हर साल जुलाई अगस्त के आसपास चार्टर्ड अकाउंटेंट और टैक्स कंसल्टेंट्स तेज कारोबार करना शुरू कर देते हैं। आखिरकार ये भारत में इनकम tax return filing का सीजन होता है। इस अवधि के दौरान टैक्स पेयर्स को form 16, capital gain statements, form 26 AS, interest certificates और कई अन्य डॉक्यूमेंट्स को प्राप्त करने और वेरीफाई करने की जरूरत होती है। दुर्भाग्य से इन महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स को ऑर्डर में रखने की हड़बड़ी में हम में से कई लोग छोटी डिटेल्स को मिस कर जाते हैं। ये गलतियां इनकम tax return filing की पूरी प्रोसेस को पटरी से उतार सकती हैं। लकीली इन छोटी गलतियों से बचा जा सकता है। Iss video में हम tax filing se judi ऐसी 14 गलतियों पर चर्चा करेंगे जिनसे आपको एक सहज आईटीआर filing एक्सपीरियंस के लिए बचना चाहिए। अगर आप DUE DATE तक अपना इनकम tax return file नहीं करते हैं तो आपको पेनल्टी देनी होगी, जैसे कि दस हजार रुपए तक की late filing fees, unpaid taxes पर एक परसेंट प्रति माह की पीनल इंटरेस्ट रेट की वसूली की जाएगी, भुगतान किए गए किसी भी अतिरिक्त टैक्स पर रिफंड प्राप्त करने में देरी। इन पेनल्टी से बचने के लिए आपको समय का पाबंद होना चाहिए और यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आप tax filing डेडलाइंस को मिस ना करें। आईटीआर फाइल करने की डेडलाइन से चूकना काफी खराब है, पर अपना आईटीआर बिल्कुल ही फाइल ना करना और भी बुरा है। अगर आप अपना आईटीआर फाइल नहीं करते हैं तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर सकता है। इन कानूनी कार्रवाई के परिणाम काफी गंभीर हो सकते हैं, जैसे एप्लीकेबल टैक्स ड्यूज के अतिरिक्त टैक्स अवॉइडेड अमाउंट के ऊपर 50% की मिनिमम पेनल्टी, तीन साल से लेकर सात साल तक की जेल। इसलिए अपना आईटीआर जरूर फाइल करें और समय पर अपने टैक्स का भुगतान करें। इनकम tax return filing की सबसे आम गलतियों में से एक है गलत आईटीआर फॉर्म इस्तेमाल करना। गलत फॉर्म का इस्तेमाल करने से फाइलिंग डिफेक्टिव हो जाती है और इसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट खारिज कर देता है। आपको किस आईटीआर फॉर्म का चुनाव करना चाहिए यह मुख्य रूप से आपकी आय के सोर्स पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए अगर आप एक सैलरीड इंडिविजुअल हैं तो आप आईटीआर फॉर्म एक का इस्तेमाल करके रिटर्न फाइल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सैलरीड हैं और इन्वेस्टमेंट से होने वाले कैपिटल गेन से इनकम हासिल करते हैं तो आपको आईटीआर फॉर्म टू का इस्तेमाल करना होगा। दूसरी ओर अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और किसी बिजनेस के मुनाफे से इनकम प्राप्त करते हैं तो आपको आईटीआर फॉर्म तीन का इस्तेमाल करके अपना रिटर्न फाइल करना होगा। सही आईटीआर फॉर्म चुनना मुश्किल लग सकता है, लेकिन वर्तमान में आईटीआर फाइलिंग सर्विसेज की पेशकश करने वाली ज्यादातर वेबसाइट्स ने यह सुनिश्चित करने के लिए तरीके विकसित किए हैं कि आप अपना tax return फाइल करते वक्त सही आईटीआर फॉर्म चुन सकें।
कुछ मामलों में इनकम tax return में शामिल महत्वपूर्ण व्यक्तिगत जानकारी प्रदान करते वक्त आपसे गलती हो सकती है। ऐसी गलतियों के उदाहरण हैं गलत पैन देना, गलत ईमेल आईडी या जन्मतिथि, गलत बैंक अकाउंट नंबर या आईएफएससी कोड। ये गलतियां आपकी tax filing के साथ कई समस्याएं पैदा कर सकती हैं। उदाहरण के लिए, अगर आपने अपने आईटीआर में गलत पैन डिटेल्स दी हैं तो आपकी फाइलिंग को टैक्स अधिकारियों द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसका नतीजा पेनल्टीज और यहां तक कि टैक्स ऑडिट भी हो सकता है। इसी तरह अगर आप अपने आईटीआर में गलत बैंक अकाउंट डिटेल्स देते हैं तो आप जिस भी टैक्स रिफंड के हकदार हैं उसमें देरी होगी। इसके अलावा अपना सही ईमेल एड्रेस और सही मोबाइल नंबर देना भी महत्वपूर्ण है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट अक्सर महत्वपूर्ण जानकारी ईमेल और एसएमएस के जरिए भेजता है। इसलिए आपको अपना रिटर्न सबमिट करने से पहले यह वेरीफाई करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए कि आपकी सभी व्यक्तिगत जानकारी सही है। कई टैक्स पेयर्स assessment year और फाइनेंशियल ईयर के बीच कंफ्यूज हो जाते हैं। फाइनेंशियल ईयर टर्म उस समय या साल को दर्शाता है जिसके दौरान आय अर्जित की जाती है। उदाहरण के लिए, अगर आप 30 सितंबर 2021 को या उससे पहले अपना आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो आप 1 अप्रैल 2020 और 31 मार्च 2021 के बीच अर्जित आय के लिए रिटर्न फाइल कर रहे हैं। अप्रैल से मार्च तक की ये अवधि फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 है। दूसरी ओर एक assessment year उस साल को दर्शाता है जो फाइनेंशियल ईयर के बाद आता है। ये वो अवधि है जिसके दौरान tax return फाइल किया जाता है। उदाहरण के लिए, अगर आप अगस्त या सितंबर 2021 में अपना tax return फाइल कर रहे हैं तो assessment year 2021-22 है। इसे याद रखने का एक तरीका है, ध्यान रखें कि assessment year हमेशा फाइनेंशियल ईयर से आगे चलता है। उदाहरण के लिए, अगर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 है तो assessment year 2021-22 होगा। कई टैक्स पेयर्स ऐसे हैं जिनके कई बैंक खाते हैं, फिर भी उनमें से बड़ी संख्या में रिटर्न फाइल करने वाले अपने आईटीआर में अपने सभी बैंक खातों का उल्लेख नहीं करते हैं। ये चूक इनकम टैक्स नियमों के खिलाफ है क्योंकि आपको अपने सभी डोमेस्टिक और फॉरेन बैंक खातों की डिटेल्स का खुलासा करना होता है। इसके पीछे प्रमुख मकसद मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ी गतिविधियों को कम करना है। वर्तमान टैक्स कानूनों के अनुसार आपको फाइनेंशियल ईयर के दौरान बंद किए गए सभी बैंक खातों की डिटेल्स प्रदान करने की भी जरूरत होती है।
सभी सोर्सेज से आय का उल्लेख नहीं करना। अपना रिटर्न फाइल करते वक्त सुनिश्चित करें कि आपने अपनी इनकम के सभी सोर्सेज का खुलासा किया है। भले ही आप एक सैलरीड क्लास व्यक्ति हों, पर आपके लिए कई सोर्सेज से आय होना संभव है। आपकी सैलरी आपकी आय का प्राइमरी सोर्स होगी, लेकिन आपको अतिरिक्त आय प्राप्त हो सकती है, जैसे रेजिडेंशियल या कमर्शियल प्रॉपर्टी से किराया, एफडी से ब्याज, इक्विटी शेयर से डिविडेंड, CAPITAL GAINS वगैरह वगैरह। आईटीआर दाखिल करते समय इन सभी अलग-अलग आय का उल्लेख उनके सोर्सेज के साथ करना अनिवार्य है, फिर भले ही ऐसी आय टैक्स से एग्जेम्प्ट हो। इसके अलावा अगर आपने फाइनेंशियल ईयर के दौरान नौकरी बदली है तो सुनिश्चित करें कि आपने अपने आईटीआर में अपने वर्तमान और पिछले एम्प्लॉयर दोनों से प्राप्त आय का खुलासा किया है। कई टैक्स फाइलर्स आईटीआर जमा करते वक्त विशेष रूप से अपने CAPITAL GAINS और लॉसेस की डिटेल्स को छोड़ देते हैं। इस गलती के गंभीर परिणाम हो सकते हैं, जैसे कि इनकम टैक्स ऑडिट। मौजूदा टैक्स नियमों के तहत आईटीआर फाइल करते समय सभी CAPITAL GAINS या लॉसेस का खुलासा करना अनिवार्य है। पहले CAPITAL GAINS की चूक ट्रैक करना टैक्स अधिकारियों के लिए थोड़ा मुश्किल था, लेकिन अब सिस्टम्स के बढ़ते इंटीग्रेशन के साथ टैक्स अधिकारी इस तरह की चूक को पकड़े जाने के लिए बेहतर रूप से तैयार हैं। इसलिए अगर आपने पहले शेयर्स या म्यूचुअल फंड से अपने CAPITAL GAINS या लॉसेस का खुलासा नहीं किया है तो यह रेकमेंड किया जाता है कि आप तुरंत उचित सुधारात्मक उपाय करें। इसके लिए पहला कदम है कि अपने कैपिटल गेन स्टेटमेंट को डाउनलोड कर उसे चेक करें। वर्तमान टैक्स नियमों के अनुसार टैक्सेबल इनकम की गणना करते समय नाबालिग बच्चों द्वारा अर्जित किसी भी आय को माता-पिता की आय के साथ जोड़ दिया जाता है। इसलिए टैक्सेशन के नजरिए से एक नाबालिग बच्चे की आय को माता-पिता द्वारा अर्जित आय के जैसा ही ट्रीट किया जाता है। इसके अलावा टैक्स कानूनों के अनुसार अगर नाबालिग बच्चा विशेष ज्ञान या टैलेंट का इस्तेमाल करके काम से आय अर्जित करता है तो नाबालिग बच्चे को अलग से आईटीआर दाखिल करना होगा। इसलिए अगर आपने अपने नाबालिग बच्चे के नाम पर इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं या नाबालिग बच्चा कमाने वाला सदस्य है तो आपको इसके बारे में घोषणा करने और सही तरीके से इनकम tax return file करने के लिए उचित कदम उठाने चाहिए। कई इनकम टैक्स असेसीज अपने आईटीआर में अपने सेविंग्स अकाउंट से अर्जित ब्याज की डिटेल्स शामिल नहीं करते हैं। ये इस गलत धारणा के कारण हो सकता है कि ये ब्याज टैक्स से मुक्त है। वास्तव में अगर सेविंग्स अकाउंट से अर्जित ब्याज एक फाइनेंशियल ईयर में दस हजार रुपए से ज्यादा है तो आपको अर्जित अतिरिक्त ब्याज पर टैक्स का भुगतान करना होता है।
इसलिए अपना इनकम tax return file करते वक्त आपको अपने सेविंग्स अकाउंट से अर्जित ब्याज की गणना करनी होगी और इसका खुलासा करना होगा। आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि इस कैलकुलेशन में बैंक्स के सभी सेविंग्स अकाउंट, डाकघर सेविंग्स अकाउंट और सहकारी बैंक खातों से ब्याज शामिल होना चाहिए। ये सुनिश्चित करने के लिए कि आप किसी भी ब्याज आय को मिस ना कर जाएं, आपको अपने सभी बैंक अकाउंट के इंटरेस्ट सर्टिफिकेट्स एक्सेस करने चाहिए। इन्हें बैंक की इंटरनेट बैंकिंग सर्विस के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। वैकल्पिक रूप से आप एप्लीकेबल फाइनेंशियल ईयर के दौरान अपने बैंक खातों में क्रेडिट हुए ब्याज के आधार पर अपनी कुल ब्याज आय की मैनुअल रूप से भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। form 26 AS एक महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है जिसे आपको अपना आईटीआर दाखिल करने से पहले वेरीफाई करना चाहिए। ये फॉर्म एक पासबुक के जैसे है और इसमें आपकी आय, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स यानी टीडीएस, भुगतान किया गया एडवांस टैक्स आदि शामिल रहते हैं। form 26 AS में किसी भी टैक्स क्रेडिट की डिटेल्स भी होती हैं जिसके लिए आप एलिजिबल हो सकते हैं। इन टैक्स क्रेडिट्स का इस्तेमाल भविष्य की टैक्स लायबिलिटी को ऑफसेट करने या भुगतान किए गए अतिरिक्त टैक्स के लिए रिफंड हासिल करने के लिए किया जा सकता है। कभी-कभी form 26 AS की डिटेल्स और form 16 में आपके एम्प्लॉयर द्वारा प्रदान की गई कैलकुलेशन के बीच मिसमैच हो सकता है। यही मुख्य कारण है कि आपको अपना टैक्स भरने से पहले सभी form 26 AS और form 16 की जानकारी को क्रॉस चेक और वेरीफाई करना चाहिए। इनकम tax return file करते समय आपको हमेशा अपने बैंक अकाउंट को प्री वैलिडेट करना चाहिए। ये विशेष रूप से तब महत्वपूर्ण है अगर आप भुगतान किए गए किसी भी अतिरिक्त टैक्स के लिए रिफंड के हकदार हैं। अगर आपने अपने बैंक खाते को प्री वैलिडेट नहीं किया है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको आपका इनकम टैक्स रिफंड क्रेडिट नहीं कर पाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि वर्तमान में सभी टैक्स रिफंड सीधे आपके बैंक खाते में जमा किए जाते हैं। इसलिए रिफंड के स्मूथ ट्रांसफर के लिए income tax e filing portal के जरिए अपने बैंक खाते को ऑनलाइन वेरीफाई करना सुनिश्चित करें। हम में से कई लोगों ने यह गलती की है और जब तक आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से नोटिस नहीं मिलता तब तक आपको इस गलती का एहसास भी नहीं होता। इसके अलावा इस साधारण सी गलती को ठीक करने में काफी समय और पैसा लग सकता है। इसलिए आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि जब तक आप अपना इनकम tax return वेरीफाई नहीं कर लेते तब तक tax filing की प्रक्रिया अधूरी है। वर्तमान में आपके पास अपना कंप्लीट आईटीआर form जमा करने के बाद आईटीआर वेरीफाई करने के लिए 120 दिन का वक्त रहता है। आप वर्तमान में अपने आईटीआर को कई तरीकों से वेरीफाई कर सकते हैं, जैसे सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर यानी सीपीसी, बेंगलुरु को एक साइंड फिजिकल कॉपी भेजना, आधार ओटीपी का इस्तेमाल करके ई वेरिफिकेशन, किसी बैंक की इंटरनेट बैंकिंग सर्विस का इस्तेमाल करके online verification. Income tax department revised ITR जमा करके आपको अपने ओरिजिनल रिटर्न्स की गलतियों को सुधारने की इजाजत देता है। आखिरकार ऐसा संभव है कि आपकी सावधानी के बावजूद गलत डिडक्शन या गलत खुलासे या गलत पर्सनल डिटेल्स जैसी मिस्टेक्स हो जाएं। सौभाग्य से रिवाइज्ड आईटीआर जमा करके ऐसी गलतियों को आसानी से ठीक किया जा सकता है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा अपना असेसमेंट पूरा करने से पहले या assessment year के अंत से पहले आपको अपना रिवाइज्ड return फाइल कर देना चाहिए। वर्तमान में टैक्स पेयर कितने रिवाइज्ड return दाखिल कर सकते हैं इसकी कोई सीमा नहीं है। हालांकि संशोधनों को मिनिमम रखने से टैक्स अधिकारियों द्वारा विस्तृत जांच की संभावना कम हो जाएगी, लेकिन अगर आपने ओरिजिनल return फाइल करते समय कोई गलती की है तो आपको इस सुविधा का इस्तेमाल करना चाहिए। रिवाइज return जमा करके अपनी गलती को सुधारना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से नोटिस प्राप्त करने से बेहतर है। आखिरकार छोटी-छोटी गलतियों को भी टैक्स अधिकारी आय को छुपाने के तौर पर देख सकते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जुर्माना व अन्य दंडात्मक ब्याज शुल्क लग सकते हैं। आप टैक्स पेयर्स द्वारा की जाने वाली इन 14 सबसे आम गलतियों की लिस्ट का इस्तेमाल उन चीजों की एक चेकलिस्ट के रूप में कर सकते हैं जिनसे आपको बचना चाहिए। ऐसा करने से यह सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि टैक्स अधिकारी आपका आईटीआर एक्सेप्ट करें। इस तरह आपको इनकम टैक्स नोटिस आने या जुर्माना और दंडात्मक ब्याज शुल्क का भुगतान करने के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। और इसी के साथ हम इस वीडियो के अंत में आ गए हैं। अगर आप इस तरह के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो ET Money YouTube channel को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करना न भूलें। अगले हफ्ते हम आपसे फिर मिलने की उम्मीद करते हैं एक इंसाइटफुल वीडियो के साथ।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.